आज मैंने बनाई है Chicken Barra. Chicken Barra को ड्राई खाते हैं, लेकिन आज मैंने एक नई स्टाइल में बनाई है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और आप मुझे ज़रूर बताना आपको मेरी नई स्टाइल कैसी लगी।
चलो तो अब हम स्टार्ट करते हैं। पहले तो हमारे चिकन को लेंगे और उसमें सारे मसाले डाल देंगे, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, नमक, लाल मिर्च पाउडर और उसमें नम, दही को डाल देंगे। दही डालने के बाद एक चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट को मिला देंगे और साथ में मैंने हरी मिर्च और हरे धनिया का पेस्ट बनाया था नींबू डालकर, इसको भी डाल दूँगी। और उसके बाद इसमें मैंने तली हुई प्याज का पेस्ट बनाया था, वो भी डाल दूँगी। प्याज को मैंने फ्राई करके पेस्ट बना लिया था, वो डाला है। और उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच जितना तंदूरी मसाला या कोई भी चिकन का मसाला आप यूज़ कर सकते हो। और इसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे चिकन में हमारे मसाले को। और इसको हम तीन से चार घंटे सुधी मैरिनेट करने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हो, जिससे हमारा टेस्ट बहुत अच्छा आता है चिकन का हमारे। आप चाहे तो कलर का भी यूज़ कर सकते हो या स्किप कर सकते हो। मैंने थोड़ा सा डाला है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हो। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पहले वापस से। कलर से हमारी चिकन दिखने में अच्छी लगती है और खाने में भी मज़ा आती है। और इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, ग्रेवी की तैयारी कर लेंगे। पहले तो हम तेल डालेंगे कढ़ाई में, तेल गरम हो जाएगा तो उसके बाद इसमें हम जीरे को डाल देंगे और दो से तीन लौंग और काली मिर्च को डालेंगे। आप चाहे तो सारे खड़े मसाले डाल सकते हो, लेकिन मैंने इतना ही डाला है। और उसके बाद इसमें हम एक चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट मिला देंगे। और साथ में मैंने दो टमाटर पीसे हुए वो भी डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर देंगे तेल में हमारे, जिससे टमाटर भी अच्छे से पक जाए। तेल में डालने से टमाटर का कच्चापन नहीं लगता ज़्यादा, बस अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे एक से दो मिनट तक। और उसके बाद इसमें हम सारे मसाले को डाल देंगे। एक चम्मच जितनी लाल मिर्च पाउडर को मिलाएंगे और उसके बाद थोड़ा सा नमक को डालेंगे, क्योंकि हमारे चिकन में भी है इसलिए थोड़ा ही डालेंगे। और साथ में हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डालेंगे और आधा चम्मच जितना धनिया जीरा पाउडर भी डाल देंगे। और इसमें मैंने आधी चम्मच जितनी काली मिर्च का पाउडर डाला है। और उसके बाद हम आधी कटोरी जितना दही डाल देंगे।
दही खट्टा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मौला होना चाहिए। और उसके बाद जो मैंने पहले से प्याज को फ्राई करके पेस्ट बना के रखा था वो भी डाल दूँगी, क्योंकि हमने मसाला चिकन में भी डाला है, इसलिए थोड़ा इसमें भी डाल दूँगी। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। प्याज को फ्राई करके पेस्ट बनाने से हमारी ग्रेवी का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो हम ये ग्रेवी को अच्छे से पकने देंगे और हम दूसरी साइड हमारे एक नॉनस्टिक के पैन में हमारे चिकन को थोड़ा सा तेल डाल के अच्छे से ग्रिल कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे, जिससे हमारा मसाला अच्छे से पक जाए। एक से दो मिनट तक ऐसे सौते करेंगे और फुल आंच पे हमारे मसाले को अच्छे से पका लेंगे। और आप देख सकते हो हमारी मसाले अच्छे से पक गए हैं और ग्रेवी भी कम हो गई है। और इसको हम हमारे चिकन को गैस के ऊपर या कोयलों के ऊपर अच्छे से सेक लेंगे। मैंने इसको गैस पे सेका है, तो इसको पलट कर हम अच्छे से सेक लेंगे अच्छे से। और ये जो Chicken Barra है इसको हम ड्राई ही खाते हैं, लेकिन मैंने आज इसको ग्रेवी में बनाया है, तो मुझे आप ज़रूर बताना आपको ये कैसी लगी। चलो तो इसको हम सेक लेते हैं पहले अच्छे से, अच्छे से सिक जाएगी। आप देखो बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है। और हमारी दूसरी साइड ग्रेवी भी तैयार हो गई है बिल्कुल, आप देख सकते हो तेल भी अच्छे से छुटा हो गया है, ग्रेवी हमारी रेडी है। अब इसमें हम क्रीम को डाल देंगे एक या दो चम्मच जितना। आप चाहे तो मलाई का भी यूज़ कर सकते हो घर की। मैंने क्रीम को डाला है और उसके बाद जो हमारी चिकन को हमने सेक कर रखा था वो डाल देंगे इसमें अच्छे से और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। वैसे तो हमारी चिकन अच्छे से पक गई है, लेकिन इसको हम और पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे, जिससे सारे ग्रेवी का मसाला हमारी चिकन में अच्छे से ऑब्ज़र्व हो जाए और चिकन खाने में बहुत अच्छी लगे। और इसमें हम थोड़ा सा कलर भी डालेंगे, आप चाहे तो कलर डाल सकते हो या नहीं तो स्किप कर सकते हो। कलर डालने से हमारी ग्रेवी अच्छी दिखती है। तो इसको हम ढककर पाँच मिनट तक पकाएंगे और पाँच मिनट बाद आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से पक गई है, तेल भी अच्छे से छूटा हो गया है और हमारी चिकन भी अच्छे से पक गई है। इसमें हम कसूरी मेथी को डाल देंगे अब और साथ में हमें बीच में एक कोयले को रख देंगे। पहले तो एक कटोरी रखेंगे और इसमें हमारे जलते हुए कोयले को रख देंगे। कोयला रखने के बाद इसमें हम थोड़ा सा तेल या बटर को डालेंगे। आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इसमें थोड़ा सा तेल डाला है और इसको ढककर ऐसे ही छोड़ दिया है दस मिनट तक, जिससे सारा धुआं हमारे चिकन में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए और खाने में टेस्टी लगे।
अब इसको हम 10 मिनट बाद खोलेंगे तो आप देख सकते हो कितनी अच्छी दिख रही है।
तो बिल्कुल रेडी है हमारी Chicken Barra और मैंने इसको ग्रेवी के साथ बनाया है। अब इसमें हमारे हरे धनिया को डाल देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए तैयार है हमारी Chicken Barra. वीडियो कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताना और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।